जय हिंद, स्वागत है आपका अपने स्टडी 24 Jharkhand यूट्यूब चैनल में। बच्चों, में इस वीडियो में आपसे झारखंड बोर्ड के क्लास ट्वेल्व यानी कि इंटरमीडिएट के छात्रों का 12 फरवरी को होने वाले Geography यानी कि भूगोल के बोर्ड एग्जाम के लिए कुल मिलाकर के 25 vvi ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर लेकर के आया हूं, जो आपसे छात्रों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसमें से बहुत सारे प्रश्न आपके 12 फरवरी को होने वाले बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसीलिए बच्चों आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा। तो बच्चों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसमें दिए गए सभी पच्चीसों ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर को हम लोग एक एक करके देखते हैं। और बच्चों इसमें आपका पहला प्रश्न पूछा गया कि एंथ्रोपोजियोग्राफी नामक पुस्तक किसने लिखी है। ये जो पुस्तक हम लोग देख रहे हैं एंथ्रोपोजियोग्राफी, तो इस पुस्तक को किसने लिखी है? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ख, रेटजेल। बच्चों हम यहाँ पर आप लोगों को जो पच्चीसों ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का जो उत्तर बताएंगे, तो इसमें जो आपका प्रश्न है, प्रश्न को हम पढ़ करके आप लोगों को सुनाएंगे और साथ ही साथ उसका जो सही उत्तर होगा उसे बताते जाएंगे। अगर हम आप लोगों को पूरा डीपली समझाएंगे या फिर बताएंगे तो यह वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, जो आप लोगों के लिए सही नहीं है। तो आप लोग ठीक इसी तरह से हम जो बताते जा रहे हैं तो आप लोग देखते जाइए कि आप लोग 25 में से कितने प्रश्नों को जान रहे हैं या फिर रिवाइज करते चलिए। तो बच्चों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आपका जो दूसरा प्रश्न पूछा गया उसके उत्तर को हम लोग देखते हैं। और बच्चों यहाँ पर आपका जो दूसरा प्रश्न पूछा गया वह है कि मानव भूगोल के जनक कौन है। तो बच्चों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ग, फ्रेडरिक रेटजेल, जिन्होंने एंथ्रोपोजियोग्राफी नामक पुस्तक लिखी थी। इसका बच्चों आपका तीसरा प्रश्न है कि विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप कौन है? तो विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप है एशिया, जहां पर हम लोग रहते हैं, यानी कि भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बर्मा, भूटान, नेपाल इत्यादि जो देश है, तो इसी महाद्वीप में जो सबसे ज्यादा जनसंख्या पाई जाती है। इसका बच्चों आपका चौथा प्रश्न है कि मानव विकास की अवधारणा निम्नलिखित में से किस व्यक्ति की देन है? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ग, महबूब उल हक, जो पाकिस्तान का एक अर्थशास्त्री था। इसका बच्चों आपका पांचवा प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित आर्थिक क्रियाओं में कौन ग्रामीण अधिवासों से संबंधित है? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका प्राथमिक क्रियाएं। प्राथमिक क्रियाएं मतलब खेती बाड़ी, पशुपालन इत्यादि। इसका बच्चों आपका जो छठा प्रश्न है वह है कि निम्नलिखित में से कौन रोपण फसल है? तो बच्चों रोपण फसल किसे कहते हैं? उस फसल को कहते हैं जिसको एक बार लगाने के बाद तीन चार पाँच साल तक उससे उपज लिया जाता है, तो उसको रोपण फसल कहते हैं। तो वैसे में हम लोग जो देख रहे हैं इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर घ, चाय। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो सातवां प्रश्न पूछा गया हुआ है कि मैनचेस्टर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो बच्चों मैनचेस्टर जो है ये आपका सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, जो इंग्लैंड में है या फिर कहें कि लंदन में है। इसके बाद बच्चों आपका जो आठवां प्रश्न पूछा गया हुआ है कि स्वर्ण कॉलर कहे जाने वाले व्यवसाय निम्न में कौन है? तो यहाँ जो हम लोग देख रहे हैं तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर का पंचम क्रियाकलाप। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका नौवां प्रश्न है कि वर्तमान में विश्व का सबसे बड़ा एवं उभरता हुआ तृतीय क्रियाकलाप क्या है? तो ये है आपका पर्यटन, यानी कि ऑप्शन नंबर घ सही होगा। इसके बाद बच्चों आपका दसवां प्रश्न पूछा गया कि विश्व के किस देश में सड़कों की लंबाई सर्वाधिक है? तो ये आपका है यूएसए, यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका, जिसको हम लोग अमेरिका के नाम से जानते हैं। इसका बच्चों आपका ग्यारहवां प्रश्न है कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये आपका है जेनेवा में, जो आप लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर क में देख रहे हैं। इसके बाद बच्चों बारहवां प्रश्न है कि कोची व कारवाड़ क्या है? ये जो कोची व कारवाड़ है क्या है? तो ये आपका नौसैनिक पतन है, यानी कि ऑप्शन नंबर ख सही है। इसके बाद बच्चों आपका तेरहवां प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से किस भाषा परिवार की जनसंख्या भारत में सबसे कम है? तो बच्चों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ग, चीनी तिब्बती। इसके बाद बच्चों लोग आगे बढ़े तो आपको चौदहवां प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय नगर शैक्षणिक नगर नहीं है? तो यहाँ जो हम लोग ऑप्शन देख रहे हैं आपका रुड़की, प्रयागराज और वाराणसी है, तो ये आपका शैक्षणिक नगर है। और वहीं पर आपका जो अहमदाबाद है ये शैक्षणिक नगर नहीं, यानी कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ग। इसके बाद बच्चों आपको पंद्रहवां प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा नगर है कौन है? तो भारत का सबसे बड़ा जो नगर है वो आपका मुंबई, जो आप, आप लोग ऑप्शन नंबर ग में देख रहे हैं, जो महाराष्ट्र में है। इसका सोलहवां प्रश्न है कि निम्न में से कौन फसल एक पेय फसल है? पेय फसल का मतलब है जिसको हम लोग पीते हैं, तो पीने वाला फसल क्या है? यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चाय है, जिसको हम लोग सुबह सुबह में चुस्की मारते हैं। इसके बाद बच्चों आपका सत्रहवां प्रश्न है कि गन्ना का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ किया जाता है? तो ये आपका होता है उत्तर प्रदेश में, यानी कि ऑप्शन नंबर ख सही है। इसका बाद अठारहवां प्रश्न है कि यमुना नदी देश में सबसे अधिक प्रदूषित है कहाँ पर? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ख, इटावा व हमीरपुर में। इसका बाद बच्चों आपका उन्नीसवां प्रश्न कि नीरू, नीरू मीरू नामक जल संभर विकास परियोजना निम्न में से किस राज्य में से संबंधित है? तो बच्चों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ख, आंध्र प्रदेश। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका बीसवां प्रश्न पूछा गया कि शिवा समुद्रन जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर जो हो जाएगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर जो देख रहे हैं क में कर्नाटक, यानी कि यही आपका सही होगा। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो इक्कीसवां प्रश्न पूछा गया कि निम्न में से किस राज्य में कोयले का सबसे अधिक भंडार है? तो हमारा झारखंड इसमें है, तो यानी कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ख। इसके बाद बच्चों आपको बाईसवां प्रश्न है कि सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो नर्मदा नदी पर, यानी कि ये आपका ऑप्शन नंबर क सही होगा।
इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका तेईसवां प्रश्न है कि किस वर्ष भारत को इंटरनेट की सुविधा प्राप्त हुई थी। अभी जो हम लोग देख रहे हैं फाइव जी फोर जी का प्रयोग करते हैं, तो ये आपका सबसे पहले भारत में कब शुरू हुआ था? तो ये शुरू हुआ था उन्नीस सौ अंठानवे में, यानी कि ऑप्शन नंबर ख सही होगा। इसका बच्चों आपका चौबीसवां प्रश्न है कि भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन है? तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर घ मुंबई। ठीक है, चौबीस का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर घ मुंबई। इसका बच्चों पच्चीसवां और अंतिम प्रश्न है कि निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सी है? तो गंगा नदी है जो भारत में सबसे ज्यादा प्रदूषित है। तो बच्चों इस तरह से हम लोगों ने आज इस वीडियो में आपसे झारखंड बोर्ड के क्लास ट्वेल्व के छात्रों का बारह फरवरी को होने वाले Geography के बोर्ड एग्जाम के लिए कुल मिलाकर के पच्चीस वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर को देखा। और बच्चों और भी आप लोगों के लिए जो वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न है साथ ही साथ सब्जेक्टिव प्रश्न है तो उसके उत्तर को इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से एक एक करके आपसे छात्रों को पहुंचा रहा हूं, तो आप लोग उन सारे वीडियो को भी देख लीजिएगा। और साथ ही साथ एक सौ सत्तर वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का भी वीडियो इस यूट्यूब चैनल पर पहले ही डाल दिया, उसे भी आप लोग देख लीजिएगा। तो बच्चों फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय Jharkhand, जोहार Jharkhand. Thank you, best of luck. आप लोग बोर्ड एग्जाम में बहुत ही अच्छे ढंग से लिखिएगा और फर्स्ट डिवीजन से भी अधिक अंकों से पास होइएगा। धन्यवाद।